नमस्कार, drishti IAS के Daily Current News में आपका स्वागत है। अभी की खबर है, कौन थे Jatindra Nath Das? आज भारत के वीर सपूत शहीद Jatindra Nath Das, जिनका लोकप्रिय नाम जतीन दा भी है, उनकी जयंती है। वीर क्रांतिकारी जतीन दास का जन्म 27 अक्टूबर 1904 को तत्कालीन कलकत्ता में हुआ था। बचपन से ही मेधावी रहे जतीन दास मात्र 17 साल की अवस्था में असहयोग आंदोलन से जुड़ गए थे। उन्होंने अपने बाल उम्र में ही अनुशीलन समिति की सदस्यता ले ली थी। आगे चलकर वे HSRA यानी हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन में भगत सिंह और उनके साथियों के साथ जुड़ गए। उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन स्वतंत्रता आंदोलन के लिए समर्पित कर दिया था। उन्हें लाहौर षड्यंत्र मामले में उन्नीस सौ उनतीस में गिरफ्तार किया गया। आंदोलन के दौरान जेलों में बंद कैदियों की स्थिति ने जतीन दा को विचलित कर दिया, इसलिए उन्होंने कैदियों की स्थिति में सुधार लाने के लिए जेल में ही भूख हड़ताल की शुरुआत कर दी। लाहौर सेंट्रल जेल में की गई यह हड़ताल तिरसठ दिनों तक अनवरत चली। इस दौरान उन्हें अलग-अलग तरीकों से प्रताड़ित किया गया, लेकिन उन्होंने अपना उपवास जारी रखा और इस तरह 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को जतीन दा ने केवल 25 साल की अवस्था में आज़ादी के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया। उनकी शहादत के बाद लाहौर में बड़ी संख्या में लोग एकत्रित हुए। जहां भी ट्रेन रुकी, हजारों की संख्या में लोग अंतिम दर्शन के लिए इंतजार करते पाए गए। कलकत्ता में जब Subhash Chandra Bose हावड़ा रेलवे स्टेशन पर जतीन दास के पार्थिव शरीर को लेने आए तो लगभग सात लाख लोग मौजूद थे। आपको बता दें कि जतीन दास के अलावा एक और क्रांतिकारी जिनका नाम जतीन्द्र नाथ मुखर्जी है, उनका संबंध भी बंगाल से ही था। जतीन्द्र नाथ मुखर्जी को Bagha Jatin के नाम से भी जाना जाता है।